वित्त मंत्री मनीष सिसोदिया ने साठ हजार करोड़ रुपए का बजट रखा है। OP Sharma हमारे साथ मौजूद हैं, बीजेपी के विधायक। ओपी जी, आ, कह रही है सरकार की जो सत्तर पॉइंट का एजेंडा लेके चले थे वो दो हज़ार पंद्रह में वो लगभग पूरा हो चुका है और ये बजट जताता है कि दिल्ली के अंदर निरंतर विकास हुआ है।
चार साल बुरा हाल। Kejriwal जी जैसे देशद्रोही कभी सर्जिकल स्ट्राइक का विरोध करते हैं, पाकिस्तान की भाषा बोलते हैं, और कभी जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में जाकर देश के टुकड़े टुकड़े करने वालों के साथ खड़े होते हैं और उनको कोर्ट में उनके ऊपर केस चलाने की जो फाइल है उसको रोकते हैं। ये एक उनका चेहरा है। दूसरे अगर हम बात करें बिजली, सड़क, पानी, जो बेसिक चीजें देने में असमर्थ रहे। एक कॉलेज नहीं बना है, एक अस्पताल नहीं बना है, एक फ्लाईओवर नहीं बना। ये कैसी निकम्मी सरकार है। सत्तर सत्तर हजार रुपया जिन झुग्गी वालों ने मकान के बदले में जमा कराया है, चार साल में आपने एक आदमी को मकान नहीं दिया। हम महिला सुरक्षा की यदि बात करें तो बसों में सीसीटीवी और पूरी दिल्ली में सीसीटीवी, ये केवल एक छलावा ही साबित हुआ है। बार-बार जब हम देखते हैं तो ये तो चीजें हम सहन कर लेंगे, लेकिन जब ये देशद्रोहियों के साथ खड़े होते हैं, देशद्रोहियों की भाषा बोलते हैं, पूरा सदन शर्मसार होता है। पुलवामा का जो आतंक था, बाईस तारीख को जब हमारा ये सदन स्टार्ट हुआ तो ना तो सरकार ने उसके विषय में कोई बात रखी और विपक्ष के बार-बार कहने पर विपक्ष को नहीं बोलने दिया। और आज अगर हम बजट सत्र की बात करें, आज पूरे देश में हर भारतीय अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा है। जो पुलवामा में हमारे नौजवान जो शहीद हुए, देश के लिए जिन्होंने अपनी कुर्बानी दी, और नरेंद्र भाई मोदी के नेतृत्व में पाकिस्तान में जो एयर स्ट्राइक हुआ, हमारी भारतीय सेना का जो शौर्य है, मुग्ध है हर भारतवासी, और पाकिस्तान पे जो कुठाराघात हुआ है उसके विषय में हम सब लोग आज बोलना चाहते थे और उनको बधाई देना चाहते थे, लेकिन Kejriwal जी कहीं ना कहीं खड़े हुए पाकिस्तान के नजर आते हैं। तो इससे हर दिल्ली का, हर दिल्लीवासी अपने आप में ये बहुत कलंकित होने वाला विषय है।
तो OP Sharma बजट पर अपनी प्रतिक्रिया भी दे रहे हैं और साथ ही साथ Arvind kejriwal को पाकिस्तान के एजेंट भी करार दे रहे हैं। कैमरामैन गजेंद्र के साथ तरुण कालरा, Total News, दिल्ली।